हेलो दोस्तो हमारे यूटूब चैनल घर का वैद में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ घुटने के दर्द से राहत पाने के कुछ चोटे-चोटे से घरेलू नुज़ के दोस्तो गुटने का दर्द हो तो लोग अक्सर दवाई लेते रहते हैं लेकिन उनका इनसे क्या होता है कि कुछ समय के लिए आराम मिल जाता है लेकिन फिर से वही दर्द सुरू हो जाता है दोस्तो आईए जानते हैं इसका एक स्थाई इलाज दोस्तो जो है गुटने के दर्द में हमें अक्सर लोग दवाई लेते रहते हैं लेकिन कुछ उपाय अपना कर हम इने गर बैठे ही इनसे चुटकारा जो है पा सकते हैं दोस्तों गुटने के दर्द वाली जगह पर रात को सौफ ये है जैसे ये है सौफ रात को सौफ भुने तेल की मालिस करें और किसी कपड़े से गुटने को चीतरे से बांज लें ये से जो है गुटने के दर्द में आराम मिलेगा और सुबह उड़ते ही अकरोट की तीन चार गिरी खाने से भी इस दर्द में राहत मिलता है मेथी दानों को तवे पर कुछ देर के लिए सेकें और ठंडा होने पर पीस लें इसे सुबह से आम पानी के साथ लेने से गुटने के दर्द में आराम मिलता है दोस्तो अद्रग का रस, काले मिरच और सेंधा नमक का चूरन बना लें और इसे तीन तीन गराम सेहद में मिला कर चाट लें इसे भी गुटने के दर्द में आराम मिलेगा दोस्तो लोकी के टुकडे लोकी के चोटे-चोटे टुकडे कर लें करके उन्हें गरम करके गुटने वाले दर्द के स्थान पर बांदने या लेप करने से भी दर्द ठीक हो जाता है दोस्तो आप अपनी खाने में खीरा और लेसुन का परियोग है जो ज़्यादा से ज़्यादा करें इसे गुटने का दर्ध है कहीं और जोडों में दर्ध है तो उसमें भी इससे आराम मिलेगा दोस्तो ये थे कुछ चोटे-चोटे से घ्रेलू टिप्स जिने अपना कर आप गुटने के दर्द से या कहीं कोहनी वगेरा में दर्द है जोडों में दर्द है तो आप उससे बड़ी आसानी से राहत पा सकते हैं तो दोस्तो आपको यदि मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूले और यदि आप मुझे पहली बार सुन रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें दोस्तो इस रहनी सीजन हमारे इस चैनल के नाम आप एक पेड जरूर लगाएं जिससे हम जो है अप अपने वातावरन को सब मिलकर एक एक पेड लगा कर अपने आसपास के वातावरन को सुध और सवच बना सकते हैं और अपने जीवन को सार्थक बना सकते हैं थैंक यू पर वोचिंग माई वीडियो